हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है best in market के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स शेयर के ऊपर। आज के दिन आप इसमें ऑलमोस्ट तीन परसेंट की तेजी देख रहे होगे। तो क्या है ऐसे गुड न्यूज़ जिसकी वजह से टाटा मोटर्स में आज के दिन आपको ये शानदार तेजी देखने को मिली है? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल best in market को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं अगर आप trading सीखना चाहते हैं या करना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल वायरल हिंदी टीवी को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। दोस्तों, कल के दिन मैंने आपके साथ कुछ वीडियो शेयर की थी। अगर आपने उन वीडियोस को चेक नहीं किया है तो एक बार प्लीज चेक कर लीजिएगा। कल के दिन मैंने आपके साथ मेट्रो ब्रांड पे एक वीडियो शेयर की थी, ऊर्जा ग्लोबल पे वीडियो शेयर की थी और मैंने अपना आज का व्यू बताया था। मैंने मेट्रो ब्रांड में बताया था कि आज के दिन आपको बहुत शानदार तेजी देखने को मिल सकती है और यहाँ पर आप देख सकते हो मेट्रो ब्रांड में आज के दिन आपको बीस परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला है। वहीं अगर ऊर्जा ग्लोबल की बात करूँ तो कल के दिन मैंने अपने वीडियो में क्लियरली आपसे कहा था कि आज के दिन आपको लोअर सर्किट देखने को मिल सकता है और यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियरली आज के दिन आपको इस स्टॉक में लोअर सर्किट लगता हुआ मिल गया। अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं टाटा मोटर्स की न्यूज के ऊपर। इस वीडियो में हम लोग बेस्ट बाइंग लेवल और ये सब चीजों पर डिस्कशन नहीं करेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ टाटा मोटर्स के ऊपर एक लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म व्यू में आपको बताऊंगा। अब दोस्तों आखिर न्यूज क्या निकल के आ रही है? न्यूज यहाँ पर आप देखोगे तो बहुत ही शानदार सी न्यूज निकल के आ रही है और ये न्यूज है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की तरफ से। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने एक बाई कॉल दिया है टाटा मोटर्स में और उन्होंने अपना टारगेट बताया सिक्स फिफ्टी थ्री रुपीज का। तो क्या इससे आपको टाटा मोटर्स बाई कर लेना चाहिए? बिल्कुल नहीं। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए समझने वाली चीज ये है कि ये जितने भी सिक्योरिटी हाउसेस होते हैं, ये जब मन करता है स्टॉक अगर आपका ऊपर जाता हुआ दिख जाता है तो ये लोग कहते हैं कि आपका स्टॉक ऊपर जाएगा, अगर स्टॉक नीचे जाता हुआ दिख जाता है तो ये लोग कहते हैं कि स्टॉक आपका नीचे चला जाएगा। लेकिन लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म व्यू इनका कोई भी डायरेक्शनल नहीं होता है। अगर आपने भी ये चीज नोटिस की है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। इवन सीएनबीसी आवाज पे भी आप देखते होंगे कई सारे शेयर्स जब ऊपर की तरफ भाग रहे होते हैं तब जितने भी एनालिस्ट होते हैं तो वो कहते हैं कि बस बाई कर लो, बाई कर लो, बाई कर लो, लेकिन जैसे ही वो शेयर नीचे गिरने लगते हैं वो कहते हैं कि सेल कर दो, सेल कर दो, सेल कर दो। तो इस तरह से स्टॉक मार्केट में स्टॉक को होल्ड नहीं किया जाता है और ना ही एनालिसिस की जाती है। अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं मेन इंपॉर्टेंट न्यूज के ऊपर। तो ये है न्यूज असली। यहाँ पर आप देख सकते हो कि टाटा मोटर्स ने अपने एक प्रेस रिलीज में बहुत क्लियरली बताते हुए कहा है कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का उनका मेन स्ट्रीम बिजनेस है उस पर ये बहुत ज्यादा फोकस करने वाले हैं और फाइनेंशियल ईयर 2023 में 50,000 एनुअल सेल्स के बारे में प्लान कर रहे हैं। मतलब 50,000 इलेक्ट्रिक व्हीकल के एनुअल सेल्स के ऊपर ये लोग फोकस कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये बहुत शानदार सी चीज निकल के आ सकती है कि अगर केवल और केवल टाटा मोटर्स इस रेस में आगे बढ़ रहा है और इतने एग्रेसिवली बढ़ रहा है तो जो इसके कॉम्पिटिटर है मारुति और ह्यूंडई वो इस रेस में काफी पीछे हो जाएंगे इससे। अब दोस्तों एक नजर हम इस आर्टिकल पर भी डालते हैं। जो इस आर्टिकल में यहाँ पर आप देख सकते हो कि आज के दिन आपको तीन परसेंट की तेजी टाटा मोटर्स में देखने को मिली है। ये केवल और केवल इस फिफ्टी थाउजेंड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जो टाटा का नया प्लान है उस वजह से देखने को मिली है। यहाँ पर देख सकते हो कि जो कंपनी का पहला मिनिमम टारगेट है वो है फिफ्टी थाउजेंड इलेक्ट्रिक व्हीकल का, लेकिन ये टारगेट को ये बढ़ा करके एक लाख पच्चीस हजार से लेकर के एक लाख पचास हजार यूनिट्स तक भी लेकर जा सकते हैं। यहाँ पर हमारे लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज बात ये निकल के आती है कि अगर ये कंपनी इस टारगेट को अचीव करने में सक्सेसफुल होती है तो जो इनका ईवी बिजनेस है उससे जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो ऑलमोस्ट पांच हजार करोड़ का केवल और केवल इलेक्ट्रिक व्हीकल से जनरेट होने वाला रेवेन्यू हो जाएगा फाइनेंशियल ईयर में। इसी के साथ कंपनी ने यह भी बताते हुए कहा है कि इनके पास पंद्रह हज़ार व्हीकल की बुकिंग ऑलरेडी पड़ी हुई है, लेकिन वहीं जो इनका मेगा प्लान है, वो है दस लाख रुपए से भी कम के अंदर की इलेक्ट्रिक कार्स को लॉन्च करने का आने वाले बारह से अठारह मंथ के अंदर। और ये कोई एक दो कार नहीं, पूरी की पूरी तीन इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में टाटा प्लान कर रहा है, जो अगले एक से डेढ़ साल के अंदर टाटा मार्केट में लॉन्च करने के बारे में तैयारी कर रहा है। दोस्तों, आपको जैसे कि पता होगा कि टाटा की नेक्सॉन ईवी जो है, वो काफ़ी ज़्यादा डिमांड में रहने वाली इलेक्ट्रिक व्हीकल है। उसके बाद टाटा ने एक और Tata Tiago electric vehicle launch की। इसी के साथ साथ टाटा के लाइनअप में अब टाटा पंच की इलेक्ट्रिक व्हीकल, ऑल्ट्रोज की इलेक्ट्रिक व्हीकल दस लाख से अंदर की रेंज के अंदर टाटा लॉन्च करने की कोशिश में है, जिसकी वजह से कंपनी को सबसे ज़्यादा फोकस उनके न्यू बायर्स के ऊपर आने वाले दो सालों के अंदर रहेगा। वहीं दोस्तों, कंपनी ये भी क्लेम करती है कि जो उनकी इलेक्ट्रिक व्हीकल है, अगर उसको आप फुल चार्ज करते हो तो उससे आपको ऑलमोस्ट 200 किलोमीटर की मिनिमम रेंज कवर करने को मिलता है। इसी के साथ अगर शैलेश चंद्र जी की जो टाटा मोटर्स के एमडी हैं, अगर उनकी बात की जाए तो उन्होंने एक प्रेस रिलीज़ में ये कहा है कि we will be launching one और टू प्रोडक्ट्स एवरी ईयर, मतलब हर साल एक से दो प्रोडक्ट वो लॉन्च करने के बारे में प्लान कर रहे हैं, जिनका प्राइस वो इंडियन मार्केट के हिसाब से कम से कम रखने की कोशिश में लगे हुए हैं। उन्होंने एक रिपोर्ट में बताते हुए कहा कि जो उनकी नेक्सॉन है, वो उनके कोर प्रोडक्शन लाइन की सबसे इंपॉर्टेंट व्हीकल बन चुकी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा डिमांड टाटा नेक्सॉन की उन्हें देखने को मिल रही है। इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो उनका लॉन्ग टर्म विजन है, उसमें जो रेवेन्यू कंपनी जनरेट करती है, उसमें ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट का रेवेन्यू इलेक्ट्रिक व्हीकल से वो जनरेट करने के बारे में सिर्फ़ सोच रहे हैं। इसी के साथ उन्होंने ये भी बताते हुए कहा कि फाइनेंशियल ईयर 2026 तक कंपनी ऑलमोस्ट 10 इलेक्ट्रिक व्हीकल बाज़ार में उतार चुकी होगी और इस तरह से टाटा, मारुति सुजुकी और हुंडई से रेस में काफ़ी आगे निकल चुका होगा। वहीं उन्होंने पुराने डेटा को भी शेयर करते हुए बताया है कि 2020 में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की टोटल डिमांड थी वो 0.2 परसेंट थी, लेकिन दिसंबर 2021 तक वो डिमांड 5.6 परसेंट तक बढ़ गई। और इसी तरह फाइनेंशियल ईयर 2023 में अगर वो इस टारगेट को अचीव करने में सक्सेसफुल रहते हैं तो जो इनकी इलेक्ट्रिक व्हीकल की डिमांड होगी वो ऑलमोस्ट 12 परसेंट तक टारगेटेड वॉल्यूम इनका देखने को मिल सकता है। इसी के साथ उन्होंने ये भी बताया कि वॉल्यूम में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला है। कम से कम हर महीने साढ़े तीन हज़ार बुकिंग्स इस समय टाटा मोटर्स को देखने को मिल रही है, जिस वजह से जो वेटिंग पीरियड है वो पाँच से छह महीने का निकल के आ रहा है। वहीं टाटा ने यह भी बताते हुए कहा है कि जो सबसे ज़्यादा डिमांड निकल के आ रही है वो आ रही है नेक्सॉन और टिगोर ईवी की। तो इस तरह से कंपनी को ये लगता है कि मार्केट उनके इलेक्ट्रिक व्हीकल को बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट कर रही है और दिन पर दिन इसी तरह से जो इलेक्ट्रिक व्हीकल बायर्स है वो बढ़ते जा रहे हैं। वहीं उन्होंने ये भी बताया है कि जो नेक्सॉन ईवी की डिमांड थी वो पहले थर्टी परसेंट केवल निकल के आ रही थी, लेकिन जब से फ्यूल प्राइस हाइक हुए हैं ऑलमोस्ट ये डिमांड सिक्सटी फाइव परसेंट तक ग्रोथ होते हुए देखने को मिला है। वहीं दोस्तों सबसे ज़्यादा डिमांड गुजरात और महाराष्ट्र में देखने को मिली है। और वहीं अगर नंबर्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल है इंडिया में उनका काउंट लगातार बढ़ते जा रहा है। अगर 2021 की बात करें तो 2021 में तीन लाख ग्यारह हजार तीन सौ पचपन बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स थी। वहीं अगर 2020 की बात करें तो केवल और केवल ये जो आंकड़ा था वो था एक लाख उन्नीस हज़ार छह सौ चौवन का। ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स ग्रोथ देखने को आपको आज के समय में मिल रही है केवल और केवल एक साल के अंदर। वहीं इस रेस में टाटा मोटर्स की बात करें तो टाटा मोटर्स ने फाइनेंशियल ईयर 2019 में केवल साढ़े तीन सौ इलेक्ट्रिक व्हीकल सेल की थी। वहीं अगर फाइनेंशियल ईयर 2021 की बात करें तो वो 1300 यूनिट से लेकर के बयालीस यूनिट तक इंक्रीज होते हुए देखने को मिली थी। और आने वाले फाइनेंशियल ईयर 2022 में जो टाटा का एक्सपेक्टेशन है वो है 17,000 से लेकर के 18,000 यूनिट्स का। और ये टारगेट केवल और केवल नौ महीने का टाटा ने क्लियरली बताते हुए कहा है। तो ये देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि जो डिमांड है इलेक्ट्रिक व्हीकल की वो समय के साथ लगातार बहुत तेजी से बढ़ रही है। तो इस डिमांड को देखते हुए अगर आपके पास भी टाटा का शेयर है तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक चीज करनी है और वो करना है होल्ड। कोई भी ब्रोकर, कोई भी ब्रोकरेज हाउस आपको कहे कि आपको टाटा का शेयर सेल करना है, आप उनकी बात को एक कान से सुनना और एक कान से निकाल देना। अगर आपका भी टाटा पर भरोसा इस तरह का है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।